हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome to UB facts. आज हम बात करने वाले हैं Parasaurolophus के बारे में। दोस्तों, इस डायनासोर का नाम बहुत बड़ा है, क्यों ना हम इसे छोटा करें, जैसे कि पेरिस। हाँ, ये ठीक रहेगा। इस वीडियो में हम इसे पेरिस के नाम से बुलाएंगे। दोस्तों, पेरिस के फॉसिल्स के बारे में अभी हम बात करेंगे। पेरिस का पहला फॉसिल हमें अल्बर्टा नाम के एक जगह पर मिला, जो कनाडा के पास में रहता है। पेरिस का पहला फॉसिल हमें 1922 में मिला है दोस्तों। उस फॉसिल को खोज करने वाले का नाम विलियम है। विलियम ने ही उस फॉसिल को नाम दिया है Parasaurolophus. विलियम ने बहुत सारे फॉसिल्स को खोज किया है। फ्रेंड्स, अगर आप डायनासोर किंग कार्टून को देखते तो ये Parasaurolophus आपको बहुत अच्छा लगता, क्योंकि ये Parasaurolophus उस कार्टून में एक मेन कैरेक्टर के पास रहता था। अभी हम पेरिस के हाइट के बारे में बात करेंगे। उसका हाइट 4.9 मीटर तक रहता था। उसका लेंथ 10 से 11 मीटर तक रहता था। उसका वज़न 2 से 4 टन तक रहता था, मतलब 2000 किलो से 4000 किलो तक रहता था। अभी हम पेरिस के स्पीड के बारे में बात करेंगे। पेरिस का स्पीड 25 किलोमीटर पर हार तक रहता था। पेरिस एक हर्बीवोरस डायनासोर है। उसके बहुत छोटे छोटे दांत थे। पेरिस के कितने दांत हैं ये बात अभी तक किसी को नहीं पता। साइंटिस्ट कहते हैं कि इसे हंड्रेड ऑफ हंड्रेड दांत थे। ये दांत उसे प्लांट्स को ग्राइंड करने में मदद करते थे। पेरिस का जो आँख और कान है वे बहुत तेज थे दोस्तों। इसके आँख बहुत दूर तक देख सकते थे और इसके कान बहुत छोटी आवाज़ों को भी पहचान सकते थे। पेरिस का जो रंग है वो डार्क ग्रीन है दोस्तों। फ्रेंड्स, पेरिस का एक फैमिली है और उस फैमिली का नाम है हैड्रोसॉर्स। पेरिस के पूरे चार स्पीसीज हैं। स्पीसीज का नाम है Parasaurus walkeri, Parasaurus tubicen, Parasaurus jianensis और पैरासोरस क्राइटोसिर्टसस। फ्रेंड्स, पेरिस एक हर्बीवोरस डायनासोर है, इसके कारण वो ज़्यादा वाइल्ड नहीं है। पेरिस लड़ाई के वक्त पर अपने आप को बचा नहीं पाता था, क्योंकि उसके पास ना ही आर्मर है ना ही बड़ा सा पूंछ। वो सिर्फ टैकल ही करता था, मतलब सिर्फ धक्का देना। Parasaurolophus की कहानी यहाँ ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए प्लेसियोसॉर का जानकारी रखूँगा। Please subscribe my channel.